जापानी कंपनी टोयोटा ने अपनी नई सब कॉम्पैक्ट SUV RAIZE को लॉन्च कर दिया है। चार मीटर से छोटी इस SUV को फ़िलहाल जापान में लॉन्च किया गया है। यह कार चार वेरिएंट्स एक्स, एस, डी और जेड में उपलब्ध है। इसमें फ्रंट व्हील ड्राइव और ऑल व्हील ड्राइव दोनों का ही ऑप्शन मिलेगा। तो आइए जानते हैं इस कार की कीमत और फीचर्स के बारे में। इससे पहले आपसे अनुरोध है कि आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और Real Auto News चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा। कार की डिज़ाइन काफ़ी अग्रेसिव बनाई गई है। इस SUV में all LED headlamps, sleek grille और लार्ज एयर डैम दिया गया है। इसमें 17 इंच के एलॉय व्हील्स दिए गए हैं। इसमें बड़े टेल लैंप दिए गए हैं। कार के कैबिन में एलईडी डिजिटल स्पीडोमीटर और 7 inch TFT colour LCD display दिया गया है, जो स्मार्ट डिवाइस लिंक और एप्पल कारप्ले से लैस है। इस कार की लंबाई तीन हज़ार नौ सौ पचानवे एम एम और चौड़ाई एक हज़ार छह सौ पचानवे एम एम है। कार का व्हील बेस 2525 mm है। इस सब कॉम्पैक्ट SUV का प्रोडक्शन टोयोटा के मालिकाना हक वाली कंपनी दाइहात्सु ने किया है। सुरक्षा की दृष्टि से इस कार में adaptive cruise control, all speed tracking features दिए गए हैं। इसके अलावा इसमें क्रैश अवॉइडिंग ब्रेकिंग फ़ंक्शन और e smart assist safety features दिए गए हैं। TOYOTA RAIZE में एक लीटर एक K R V E T turbo engine दिया है। ये इंजन 6000 आरपीएम पर अट्ठानवे पीएस की पावर और 2400 से 4000 आरपीएम पर 140 एनएम का टार्क जनरेट करता है। इस कार में डी सीवीटी यानी कि dual mode continuously variable transmission दिया गया है, जो कि किसी भी टोयोटा कार में पहली बार है। बात करें माइलेज की, रेस के फ्रंट व्हील ड्राइव वेरिएंट का माइलेज 18.6 के एम पी एल और ऑल व्हील ड्राइव वेरिएंट का माइलेज 17.4 के एम पी एल बताया जा रहा है। भारतीय बाजार में लॉन्च होने के बाद TOYOTA RAIZE का सीधा मुकाबला Maruti Suzuki Brezza, Hyundai Creta और किया सेल्टोस से होगा। जापान में इस कार की शुरुआती कीमत करीब 10.9 लाख रुपए रखी है। वहीं इसकी टॉप स्पीड वेरिएंट की कीमत करीब चौदह दशमलव इक्यासी लाख रुपए है। यह कार में सात कलर विकल्प के साथ उपलब्ध है, जिसमें से तीन में डुअल टोन विकल्प दिया गया है। उम्मीद है आपको कार की पूरी और जरूरी जानकारी मिल गई होगी। तो अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया था तो इस वीडियो को लाइक कर हमारे इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।